तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको Coursera Plus के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं, लेकिन उससे पहले हम लोग यहां पर देख लेते हैं कि Coursera Plus और Coursera दोनों में डिफरेंस क्या है। तो Coursera के बारे में आप में से बहुत सारे लोगों को पता होगा, ये एक बहुत बड़ी ऑनलाइन बहुत ही पॉपुलर लर्निंग प्लेटफॉर्म है जहां आपको ढेर सारे कोर्सेज को ऑफर किए जाते हैं। और Coursera पर आपको यहाँ पर एक फ़ायदा मिलता है फाइनेंशियल एड अवेलेबल का, जिसका यूज़ करके आप यहाँ पर कोर्स के कॉन्टेंट को फ्री में देख सकते हो, फ्री में सीख सकते हो। लेकिन वहीं अगर बात करें Coursera Plus की, तो आपको यहाँ पर ऐसा कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा, मतलब Coursera Plus के कोर्सेज को आप फ्री में एक्सेस नहीं कर सकते हो। लेकिन आपको यहाँ पर सेवन डे फ्री ट्रायल का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसके अंदर सात दिन का आप फ्री ट्रायल ले सकते हो, जिसके लिए आपको पैसे देने की ज़रूरत नहीं, आपसे पैसे नहीं लिए जाएगा। इन सात दिनों के अंदर आप कोर्सेज के कंटेंट को यहाँ पर देख सकते हो और अगर वो कोर्स के कंटेंट आपके लिए यूजफुल साबित होंगे तो फिर आप इसे एक्सटेंड कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पर चार हज़ार चार सौ चालीस रुपया हर मंथ लगभग लगने वाला है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं more than seven thousand plus courses आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं, जिसमें से 170 प्लस लीडिंग यूनिवर्सिटीज़ के थ्रू इन सारे कोर्सेज को आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। उन सारी यूनिवर्सिटीज़ का नाम यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे कि गूगल है, ड्यूक है और भी कई सारी यहाँ पर यूनिवर्सिटीज़ है, कंपनीज है, जिसके थ्रू आपको ये सारे कोर्सेज यहाँ पर प्रोवाइड किए जा रहे हैं। नीचे आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर आपको बहुत सारे कोर्सेज मिलने वाले हैं, जिसमें कि आप कुछ भी सीख सकते हो, learn anything, save money, flexible learning, unlimited certificate, आपको ये सारे बेनिफिट्स इसके अंदर मिलने जा रहे हैं। उसके बाद अगर बात करें कोर्सेज की, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे कोर्सेज आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर मैं यहाँ पर आगे बढ़ाते जाऊंगा, यहाँ पर कोर्सेज बहुत सारे हैं, आप देख सकते हैं जैसा कि ऊपर लिखा हुआ है कि सेवन थाउजेंड प्लस कोर्सेज हैं। लेकिन उससे पहले नीचे हम लोग अब जा करके देख लेते हैं कि फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन में, जैसे कि यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, can I try Coursera plus first to make sure it's right for me, क्या पहले Coursera Plus को यहाँ पर ट्राई करके देख सकते हैं कि ये कोर्सेज आपके लिए सही हैं या नहीं। तो यहाँ पर आप बिल्कुल देख सकते हैं, यहाँ पर आपको सेवन डे की फ्री ट्रायल दी जा रही है, इसके लिए आपसे पैसे नहीं लिए जाएंगे। इसके बाद आपको डिसाइड करना है, so if you decide Coursera plus is not right for you, just cancel during the trial period and there is will be no charge. मतलब आपसे यहाँ पर डिटेल्स पहले ही ले लिया जाएगा। जैसा कि मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे आप start seven day free trial पे यहाँ पर क्लिक करते हैं, उसके बाद एक नया पेज खुलने वाला है जो कि कुछ इस तरह से यहाँ पर दिखने वाला है, जिसके अंदर आपसे कार्ड के डिटेल्स को यहाँ पर ली जाएगी। उसके बाद आप फ्री ट्रायल शुरू कर सकते हैं। मतलब आपको अपने कार्ड के डिटेल्स को भरना ही पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर आपसे फिलहाल कोई चार्ज नहीं लिए जाएंगे। चार्ज आपको तभी करना है जब आपको यहाँ पर अपने कोर्सेज को एक्सटेंड करना है, आगे बढ़ाना है। आप आगे अगर कोर्स करना चाहते हैं तो फिर आपसे यहाँ पर चार्जेस लेते जाए लेते जाएगा ये Coursera Plus। फिर यहाँ पर what is included in Coursera plus में क्या क्या इंक्लूडेड है, तो जैसा कि मैंने आपको बताया यहाँ पर सेवन थाउजेंड प्लस कोर्सेज हैं, गाइडेड प्रोजेक्ट हैं और भी कई सारी चीज़ आपको यहाँ पर मिलने जा रही है, जो कि लगभग लगभग हर आपको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाती हैं। Will I save money with my Coursera plus subscription? क्या Coursera Plus subscription के साथ आप अपने पैसे को बचा सकते हैं? तो यहाँ पर yes if you are taking more than one courses regularly, मतलब आप अगर Coursera Plus पर रेगुलरली एक से ज़्यादा कोर्सेज को कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर थर्टी परसेंट की छूट भी दी जाएगी। उसके बाद how many certificates I earn with Coursera plus, तो there is no limit, मतलब आप जितने भी कोर्सेज करते जाएंगे आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट Coursera Plus की तरफ से मिलते जाएगा। नीचे एक और क्वेश्चन है, what can I do with my certificates once I have earn them. Certificate मिलने के बाद आपको बेनिफिट क्या होगी? तो बेसिकली आप उसे लिंक्डइन प्रोफाइल पर शेयर कर सकते हैं, अपने रिज्यूमे में यूज कर सकते हैं, एज अ न्यू स्किल्स आपने सीखा जिससे आपको यहाँ पर फायदा होने वाला है। उसके बाद यहाँ पर और भी कई सारे क्वेश्चन है जिससे आप यहाँ पर पढ़ के अपने कंफ्यूजन को दूर कर सकते हैं। तो दोस्तों बेसिकली Coursera Plus ये है कि यहाँ पर आपको स्टार्ट सेवन डे फ्री ट्रायल करने के बाद ही अपने कार्ड डिटेल्स को फिल करना पड़ेगा, जिसके बाद आपसे ज़रूरी नहीं कि तुरंत पैसे लिए जाएं। फ्री ट्रायल खत्म होने के बाद ही आप आपसे यहाँ पर पैसे लिए जाएंगे, अगर वो आप चाहेंगे तो। अगर आप नहीं चाहेंगे पैसे देना तो यहाँ पर आप कैंसिल भी किसी भी टाइम कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी और ये टोटली आप पे डिपेंड करता है कि आप इन कोर्सेज में इनरोल करते हो, सेवन डे के फ्री ट्रायल को लेते हो या नहीं। तो अगर आपने लिया है कभी सेवन डे का फ्री ट्रायल तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि Coursera Plus के कोर्सेज आखिर हैं कैसे, कंटेंट इसके कैसे हैं और क्या कोई फ़ायदा है Coursera seven day free trial को लेने का, या फिर यहाँ पर पैसे देने तो दोस्तों बेसिकली आज का वीडियो Coursera Plus के बारे में था, जिसके बारे में मैंने आपको डिटेल में इंफॉर्मेशन दे दी है। तो यहाँ पर ये टोटली आप पे डिपेंड करता है कि आप सेवन डे की फ्री ट्रायल लेते हो या नहीं, क्योंकि यहाँ पर आपको तुरंत कार्ड डिटेल्स को फिल करना पड़ता है, उसके बाद आपको पैसे देने होते हैं। लेकिन आप कभी भी अपने पेमेंट को यहाँ पर कैंसिल कर सकते हो सात दिन के अंदर, जिसके बाद आपका यहाँ पर पैसा नहीं लगने वाला है, ऐसा इस साइट में लिखा हुआ है। तो दोस्तों अगर आपने Coursera Plus के इस सेवन डे फ्री ट्रायल को लिया है तो कमेंट में मुझे जरूर बताइएगा कि Coursera Plus के कोर्सेज के कॉन्टेंट कैसे हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो दोस्तों इसी के साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को जरूर लाइक करें।